Hello student, how are you? I hope you are fine and today we are going to do exercise 2B। आज हम लोग एक्सरसाइज 2B करने जा रहे हैं। एक्सरसाइज 2A ऑलरेडी हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। यदि आप नहीं देखे हो तो एक प्लेलिस्ट होगा चैप्टर 2 करके, आप जाके वहाँ पे देख सकते हो। एंड वन मोर कंप्लेन कि हमारे इस यूट्यूब चैनल पे बहुत लोग विजिट तो करते हैं बट वो सब्सक्राइब नहीं करते। सो, मैं आपको ये डेटा दिखा रहा हूँ। So please subscribe this channel and जितना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हो। एंड जो नहीं समझ में आए वो कमेंट कर सकते हो, मैं जैसे कि मैं आपको एक्स्ट्रा सोल्यूशन भी दे सकूं। And thanks for watching. So let start our topic without any late. Exercise two B का क्वेश्चन नंबर वन में हमारे पास, तो हमारा क्वेश्चन है verify that three minus two minus three minus two one are the zeros of the cubic polynomial p x x cube इतना, ठीक है। तो हमें पता है कि पी एक्स हमारे पास गिवन है x cube minus two x square minus five x plus six. तो हमें जीरोज़ पता है ना, ये क्या है हमारे पास, ये हमारे पास जीरोज़ है, हमें पता है। तो बस पी एक्स के जगह पे हमें क्या रखना है, पी वन, जैसे पी एक्स है तो हमें फ्री थ्री रखना है, तो एक्स के जगह पे थ्री रखना है, देन थ्री का क्यूब माइनस टू, थ्री का square minus five, three plus six. इसको सॉल्व कर लेते हैं हम लोग। क्या आता है, थ्री का क्यूब करेंगे डेट कॉल ट्वेंटी सेवन है ना, three into three into three that call twenty seven. अब थ्री ऐड मत कर देना, थ्री थ्री सिक्स और थ्री नाइन, ये गलती मत करना, ठीक है। Minus two into and three का स्क्वायर कर देंगे नाइन, माइनस फाइव थ्री कर देंगे प्लस सिक्स। क्लियर है यहाँ तक। अब हम क्या करेंगे, twenty seven minus nine two eighteen minus fifteen plus six. Clear है। तो यहाँ पे आप ध्यान से समझिए, ये जो माइनस वाला है इसको हम लोग पहले कर लेंगे, ठीक है, और जो ऐड वाला है उसको एक साथ करेंगे, माइनस को एक साथ करेंगे। देन ट्वेंटी सेवन और six that's called thirty three minus eight and five thirteen, one one two and three equal to zero. तो हमारे पास जब जीरो आ गया तो हमें पता है कि वो जीरोज़ है, है ना। तो सेम है, अब हमें क्या करना है, माइनस टू को रख लेना है यहाँ पे, पी माइनस टू, यहाँ पे माइनस एक्स के जगह पे यहाँ पे माइनस टू रखते चले जाना है। देन माइनस टू का क्यूब, फिर माइनस टू का square, minus five minus two plus six. Clear है यहाँ तक। अब इसको सॉल्यूशन करते हैं, माइनस टू का क्यूब करेंगे दैट्स कॉल्ड माइनस एट। आप करके देखो, ठीक है, आप करके ट्राई कर लो, ठीक है। टू मल्टीप्लाई माइनस टू का स्क्वायर करेंगे टू टू ज़ा four and minus automatically plus में कन्वर्ट हो जाएगा, minus and minus plus five two ज़ा टेन प्लस सिक्स। यहाँ पे ध्यान से minus eight minus four two ज़ा एट माइनस एट प्लस टेन और सिक्स सिक्सटीन, अब minus eight minus eight minus sixteen plus sixteen, ये भी हमारा जीरो आ गया, ठीक है। तो हमने दो चीज़ों को वेरीफाई कर लिया, एक बार थ्री रख लिया, एक बार टू रख लिया। अब हमें वन रखना है, तो हम ट्राई करते हैं कि इतना स्पेस में यदि हमारा हो जाए तो।
ठीक है, तो वन का क्यूब हो ही जाएगा, माइनस टू, वन का स्क्वायर, फाइव, वन प्लस सिक्स। हम यहाँ क्या रख रहे हैं, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ पी वन रख रहा हूँ मैं, ठीक है। देन वन का क्यूब करेंगे वन हो जाएगा, माइनस टू इंटू वन का स्क्वायर वन, फाइव वन जा five, minus five plus six, that mean one minus two minus five plus six. तो देखो यहाँ पे फाइव और टू सेवन, सिक्स और वन सेवन पॉजिटिव और minus five two seven equal to zero. That mean कि हमारा जो ये जीरोज़ है ये एग्जैक्टली करेक्ट है, वेरीफाई हमने कर लिया। यहाँ पे मैं यहाँ पे भी ज़ीरो लेके आ गया, यहाँ भी ज़ीरो लेके आया, और दैट्स कॉल्ड यहाँ पे भी हमने एक और जगह ज़ीरो लेके आया, यस दैट्स कॉल्ड यहाँ पे। तो हमारा ये सही है, क्लियर है। अब हमें रिलेशनशिप को इस्टेब्लिश करना है, मतलब रिलेशनशिप हमें बताना है, रिलेशन बताना है क्या ये सही है या नहीं है। तो चलिए रिलेशन बताना हमारे लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है यदि आपको फार्मूला याद है तो। एंड uh, आप करोगे क्या कि यहाँ पे जो इक्वेशन है, ये इक्वेशन, इस इक्वेशन को आपको ध्यान में रखना है। मैं यहाँ पे इक्वेशन लिख लेता हूँ। हम्म, हमारा इक्वेशन क्या है, पी एक्स क्या है हमारे पास, x cube minus two x square minus five x plus six, यही है ना हमारे पास। तो हमें वेरीफाई करना है, ठीक है, हमें वेरीफाई करना है, क्या करना है कि हमें आ, इसका रिलेशन बताना है उसके जीरोज़ एंड कॉफिशिएंट के साथ। तो मैं आपको बता देता हूँ पहले, alpha plus beta plus gamma, ठीक है, इक्वल टू क्या होता है, तो यहाँ पे माइनस बी बाय ए होता है, ठीक है, minus b by a. Then what is alpha, what is beta and what is gamma. तो हमें जो जीरोज़ दिया गया था, क्या क्या जीरोज़ दिया गया था आपको पता है ना, थ्री माइनस टू एंड वन। तो हमें देखिए इसे सॉल्व करते हैं। Then three plus what is beta, minus two plus one, तीनों रख दिए, और माइनस बी बाय ए, वो वो माइनस बी क्या है, तो देखो मैं आपको बता देता हूँ, पहले यहाँ से समझ लो, मैं नहीं हो सकता नहीं बताइए। ये हो गया आपका यहाँ ए, ये हो गया बी, ये हो गया सी एंड ये हो गया डी। क्लियर है आपको, मैंने ऐसे शॉर्टकट में बता दिया। तो आपके पास माइनस बी क्या हो गया, that's called minus two, minus already लगा हुआ है तो यहाँ पे माइनस टू वैल्यू हो गया। And what is a in this case, यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन है। That mean three and one four minus two equal to minus minus plus two, that mean two equal to two. तो सम तो हमारा वेरीफाइड हो गया। अब है हमारा दूसरा कि alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha equal to, ये क्या होता है भाई, है ना। हमें एक्सरसाइज टू ए में हमें क्या था, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल था जिसमें कि दो पावर था, लेकिन एक्सरसाइज टू ए में क्या है ना, थ्री पावर वाला है, दैट कॉल्ड क्यूबिक बोलते हैं हम लोग इसको।
तो ये हमारा हो जाता है सी बाय ए, ठीक है, इसे हम लोग बोलते हैं सी बाय ए। तो इसका सॉल्यूशन करते हैं हम लोग। व्हाट इज अल्फा, अल्फा ये बीटा ये है, and three into minus two plus what is beta, minus two into gamma that called one plus gamma one into what is alpha that's called three, and what is c in this case minus five by what is a, कुछ नहीं है तो वन है। दैट मीन थ्री टू जा सिक्स माइनस सिक्स। अब देखो यहाँ पे इसको हम लोग अंडर ब्रैकेट कर लेते हैं वरना आप लोगों को कन्फ्यूजन हो जाएगी। ये प्लस है तो माइनस टू हो जाएगा यहाँ पे, है ना, प्लस थ्री वन जा थ्री इक्वल टू माइनस फाइव। अब यहाँ पे समझिए आप लोग, minus six minus two minus seven plus three, sorry six और two eight plus three equal to minus five. तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं eight minus eight plus minus eight plus three that's called minus five equal to minus five. तो हमने ये भी वेरीफाई कर लिया कि भाई ये भी सही है, ये भी सही है, और हमें एक स्टेप और वेरीफाई करना है। मैं इसे डब्बे के अंदर रख लेता हूँ जिससे आपको कन्फ्यूज़न क्रिएट ना हो। एंड लास्ट हमें क्या वेरीफाई करना है, third point, alpha beta gamma, ठीक है, alpha into beta into gamma, इसका होता है माइनस डी बाई ए। तो चलिए अल्फा क्या है, three into gamma minus two into one, and what is d in this case, d क्या है आपके पास यहाँ पे सिक्स है, सिक्स, क्लियर है। And what is a in this case, कुछ नहीं तो वन है, है ना, क्लियर है। नॉट माइनस डी है, सॉरी यहाँ पे माइनस डी है तो यहाँ भी माइनस लग जाएगा सिक्स के साथ। डन में थ्री टू जा सिक्स, माइनस सिक्स को वन से मल्टीप्लाई करो सेम, तो माइनस सिक्स, ये भी वेरीफाइड हो गया हमारा। तो क्वेश्चन नंबर वन हमारे पास इतना ही था। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर टू में चलते हैं। आई होप कि आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। अब हमारे पास वही सेम क्वेश्चन है, कोई अलग नहीं है, मुझे तो नहीं लग रहा कि कुछ ज़्यादा ही डिफरेंस है। Verify that five minus two and one by three are the zeros of the cubic polynomial p x. That मैंने तो पॉलिनोमियल लिखा ही नहीं है तो मैं लिख देता हूँ three x cube minus ten x square minus twenty seven x plus ten, ठीक है। तो ये हमारा क्यूबिक पॉलिनोमियल हो गया। तो चलो हम लोग वेरीफाई करना स्टार्ट करते हैं बिना किसी लेट के। तो हमें पता है पी एक्स क्या है, three x cube minus ten x square minus twenty seven x plus ten, clear है। तो हमें क्या रखना है, एक बार पी पर फाइव रखना है, ठीक है। तो पी पर फाइव रखते हैं, थ्री फाइव पर हो गया क्यूब माइनस ये टेन है, ये एक्स का स्क्वायर है, दैट मीन हम फाइव रख रहे हैं ना अभी, तो फाइव का square minus twenty seven five plus ten, clear है। थोड़ा ये क्वेश्चन आप लोगों को सही से करना होगा क्योंकि थोड़ा ज़्यादा हो सकता है बड़ा चले जाए। फाइव का क्यूब करेंगे, five into five into five that's called one hundred twenty five. कैसे, फाइव फाइव ज़ा twenty five into five that's called same thing that mean one twenty five minus ten into five का स्क्वायर करेंगे that twenty five minus twenty five twenty seven into five. तो इसको मल्टीप्लाई करने के लिए मैं आपको इजी ट्रिक दे देता हूँ अभी। सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, लेफ्ट थ्री, फाइव टू ज़ा टेन और थ्री थर्टीन प्लस टेन, क्लियर है, ये आपके लिए इजी होगा। एंड वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव थ्री ज़ा, देन फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन एंड सॉरी थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, लेफ्ट वन, थ्री टू ज़ा सिक्स वन सेवन एंड थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव माइनस, अब ये क्या हो जाएगा two fifty minus one hundred thirty five plus ten. तो जो हम लोग माइनस वाले को एक साथ कर लेते हैं और प्लस वाले को एक साथ कर लेंगे, that mean three hundred seventy five plus ten, that mean three hundred eighty five, that's clear है हमारे पास। अब ये फाइव और जीरो फाइव, फाइव और three eight, two one three, that mean ये हो जाएगा हमारा जीरो। इसका मतलब जो जीरोज़ है हमारे पास वो सही है, ठीक है, कोई डाउट नहीं है इसमें। चलिए हम लोग इसी क्वेश्चन को फिर माइनस टू रखते हैं। P minus two equal to क्या हो जाएगा थ्री। आपके पास इक्वेशन ऑलरेडी गिवन है तो मैं इक्वेशन लिख नहीं रहा यहाँ पे। माइनस टू का square minus twenty seven minus two plus ten, that mean three into minus two का क्यूब कर लेंगे, minus two into minus two into minus two, हाँ तो क्या हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा eight, that call minus eight minus ten into minus two का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा only four, not minus four, minus minus plus twenty seven two ज़ा टू टू ज़ा फोर, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, लेफ्ट वन, टू टू ज़ा four one five, that fifty four plus ten, that mean eight three ज़ा twenty four, that's called minus twenty four minus ten four ज़ा फोर्टी एंड प्लस फिफ्टी फोर और टेन, that simply sixty four, and हमारे पास क्या हो जाएगा four and four and two six, minus sixty four plus sixty four, ये भी हमारे पास जीरो हो गया, तो ये भी हमने वेरीफाई कर लिया। अब सेम केस हमारे साथ क्या करना है, हमें वन बाई थ्री रखना है, क्या रखना है वन बाई थ्री, तो ये भी आपके लिए ये थ्री देन वन बाई थ्री का cube minus ten, one by three का square minus twenty seven, one by three plus ten, clear है यहाँ तक। तो ईजी है, थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। वन, अब थ्री का क्यूब करेंगे तो क्या हो जाएगा twenty seven minus ten into one and three का स्क्वायर करेंगे nine minus twenty seven into one by three ही हो जाएगा प्लस टेन। अब यहाँ पे ध्यान से समझना है, ये कैंसिल हो जाएगा, देन थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, क्लियर है, एंड थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, क्या क्या बचा आपके पास, यहाँ पे बचा one by nine plus ten by nine minus nine plus ten. Clear है यहाँ तक? आपके पास ये सब बचा। अब क्या करेंगे, इसका एलसीएम ले लेते हैं, दैट्स नाइन आ जाएगा, वन प्लस टेन इधर हो जाएगा, माइनस यहाँ पे वन है, देन वन को नाइन से डिवाइड करेंगे नाइन, नाइन नाइन ज़ा एटी वन, प्लस यहाँ पे वन को नाइन से डिवाइड करेंगे नाइन, नाइन को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे नाइन्टी। अब हमारे पास क्या होता है, यहाँ से यहाँ, यहाँ पे देखना एक इंटरेस्टिंग है, नाइन्टी और यहाँ पे है प्लस, नॉट सॉरी प्लस नहीं है, यहाँ पे माइनस है, ठीक है, इस चीज़ों को मिस नहीं करना है हमें। यहाँ पे माइनस है तो हमें यहाँ पे माइनस लगाना होगा, यहाँ पे भी माइनस आएगा, यहाँ पे भी माइनस आएगा। नाइन्टी प्लस में है, वन प्लस में, that's called ninety one, and eighty minus eighty one minus ten, ठीक है, तो माइनस नाइन्टी वन है ना, एटी वन और टेन कितना होता है, नाइन्टी वन ही होता है, by nine, that's called zero. ये भी हमारा वेरीफाइड हो गया। क्लियर है यहाँ तक? तो हमने दोनों तीनों चीज़ों को वेरीफाई कर लिया। अब हमें क्या करना है, रिलेशनशिप इस्टेब्लिश करना है। तो रिलेशनशिप को हम कैसे इस्टेब्लिश करेंगे ये भी आपको पता है। तो हमें जीरोस गिवन है, इक्वेशन गिवन है, तो पी एक्स मैं इक्वेशन लिख देता हूँ पहले आप लोगों के लिए कि आप लोगों के लिए आसानी हो जाए। P x three x cube minus ten x square minus twenty seven x plus ten, ठीक है यहाँ तक, ठीक है यहाँ तक। और जीरोस जो है हमारे पास, मैं यहाँ साइड लिख लेता हूँ, फाइव है, एक है माइनस टू, एक है वन बाई थ्री। चलिए, तो हमें पता है सम ऑफ जीरोस, सॉरी, ठीक है, तो alpha plus beta plus gamma equal to क्या है, आ, आपको पता है माइनस बी बाई, है ना, there is no doubt, minus b by a. What is alpha? Five plus minus two gamma one by three minus b, that's called minus minus ten by three. इसको सॉल्व कर लेते हैं हम लोग, five plus minus two plus one by three equal to ten by three, and फिर इसको कर लेते हैं, तो फाइव में टू सब्ट्रैक्ट कर लो, three plus one by three equal to ten by three, and इसको जस्ट हम यहाँ सॉल्व कर लेते हैं। थ्री को ले लीजिए एलसीएम, यहाँ कुछ नहीं तो वन, वन को थ्री से डिवाइड करेंगे थ्री, थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे nine plus one, that ten by three equal to ten by three equal to ten by three. ठीक है, अब भी मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ कि आपको इसी को कंटिन्यू करना है। ठीक है, continue this question, continue this question, यही आपका होमवर्क है, कंटिन्यू दिस क्वेश्चन। मैं देखता हूँ कि कल आप कर पाते हैं या नहीं, और किसी तरीके का सजेशन है तो नीचे दो, ठीक है, नहीं समझ में आ रहा है फिर मैं कल समझाऊंगा, ऐसा नहीं है कि मैं एक ही दिन पढ़ाता हूँ, डेली पढ़ाता हूँ। Okay, thank you.